सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्तमान में सभी कर्मचारियों के लिए MACP का नियम लागू कर दिया जा चुका है। जो MACP लागू की जा चुकी है, इसके संबंध में मैंने पहले ही एक वीडियो बताया, जारी किया करके आपको बताया था कि MACP क्या है, उसमें किस किस को लाभ होने वाला है। यह है वो वीडियो जो मैंने पहले ही एक महीने पहले ही जारी कर दिया था, जिसमें सभी राज्य कर्मचारियों के लिए ये अति महत्वपूर्ण है। कर्मचारियों को जो 9 वर्ष, 18 वर्ष और 27 वर्षीय एसीपी मिलती थी, अब उनकी जगह उनको MACP दी जाएगी। अब इसमें किस किस को लाभ मिलेगा, नगद लाभ कब से मिलेगा, इसके संबंध में दोस्तों आदेश जारी किया जा चुका है। राजस्थान सरकार निदेशालय कोष और लेखा राजस्थान जयपुर की ओर से ये आदेश जारी किया गया है, जिसमें MACP के लेवल में यानी कैरियर प्रगति जो एसीपी लागू की जा चुकी है 31 मार्च 2023 तक, उनके संबंध में ये ऑर्डर है। इनके संबंध में पहले जान लेते हैं कुछ फैक्ट्स जो जारी किए गए थे राजस्थान सरकार द्वारा, जिसमें बताया गया था कि ये MACP योजना है वो 1 अप्रैल 2023 से लागू की गई है। इसके तहत इन किन किन को मिलने जा रही है MACP, उसके बारे में बात करें तो सबसे पहला प्रश्न यही हमारे दिमाग में आता है कि क्या 1 अप्रैल 2023 से पहले सेवानिवृत्त हो चुके कर्मचारी या अधिकारी पर वित्त विभाग की अधिसूचना 6 अक्टूबर 2023 के अनुसार MACP अनुमत है या नहीं है, अर्थात इनको MACP मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो इसके लिए बता दें कि 1 अप्रैल 2023 से प्रभावी किए गए हैं ये नियम। इससे पूर्व सेवानिवृत्त कार्मिकों को इसका लाभ दे नहीं है, यानी इससे पूर्व जो सेवानिवृत्त हो गए हैं उनको इनका लाभ दे नहीं है। दूसरी बात आती है कि 1 अप्रैल 2023 से जो पहले स्वीकृत एसीपी की तिथि से काल्पनिक रूप से MACP का वेतन का निर्धारण किया जाएगा एवं दिनांक 1 अप्रैल 2023 से उसका नगद लाभ देय होगा या नहीं होगा। तो 1 अप्रैल 2023 से ये MACP लागू की गई है, ये आप सभी जानते हैं। तो इससे पूर्व की अवधि में काल्पनिक रूप से वेतन का निर्धारण नहीं किया जाएगा। MACP के तहत दिनांक 1 अप्रैल 2023 को नियमानुसार देय पे लेवल में वेतन का पुनर्निर्धारण चौदह दो तीन के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 2023 को किया जाएगा। इसी के साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, आगे निदेशालय और कोष का जो ऑर्डर है उस वो भी आपको दिखाया जाएगा कि आगामी पदोन्नति अथवा एसीपी तक एसीपी योजना में बने रहने अथवा MACP योजना का लाभ लेने के लिए विकल्प दिया जाना अनिवार्य है या नहीं है। तो अधिसूचना जो 6 अक्टूबर 2023 को जारी हुई से 5 जनवरी 2024 तक, अर्थात यानी आपको 3 माह के अंदर आपके कार्यालय अध्यक्ष को लिखित रूप में आपको MACP या एसीपी का विकल्प देना होगा। 3 महीने की निर्धारित अवधि के अंदर विकल्प प्रस्तुत नहीं करने पर MACP का विकल्प दिया हुआ भी मान लिया जाएगा। MACP के बारे में और विस्तार से अधिक जानने के लिए दोस्तों आप ये वीडियो ज़रूर देखें MACP के बारे में, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करें आज के आदेश की जो राजस्थान सरकार की ओर से जारी किया गया है, ये आदेश छः बारह दो हज़ार तेईस को जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि राजस्थान सिविल सेवा पुनरीक्षित वेतन 2017 के अंतर्गत नियम विभाग की अधिसूचना जो जारी की गई थी 6 अक्टूबर 2023 द्वारा मॉडिफाई एशियर कैरियर प्रोग्रेशन स्कीम यानी MACP योजना के प्रावधान लागू किए जाने के अनुसरण में राजस्थान अधीनस्थ लेखा सेवा संवर्ग के उन कार्मिकों को, ध्यान रहे दोस्तों ये लेखा संवर्ग के कार्मिक जो है उनके लिए अभी ऑर्डर जारी किया गया है। ऐसा ही ऑर्डर विभिन्न विभाग के अध्यक्ष की ओर से भी जारी किया जा सकता है। यहाँ पे अधीनस्थ लेखा सेवा संवर्ग के उन कार्मिकों को जिन्हें 27 वर्ष की नियमित सेवा दिनांक 31 मार्च 2023 तक पूर्ण करने पर इस निदेशालय द्वारा पूर्व में जारी विभिन्न आदेशों के द्वारा आश्रित कैरियर प्रगति योजना के अंतर्गत तृतीय ACP यानी एल तेरह में स्वीकृत की जा चुकी है। यहाँ ध्यानपूर्वक सुनिए कि 27 वर्षीय सेवा उन्होंने कंप्लीट कर ली है। 31 मार्च 2023 तक उन्हें ACP पे लेवल तेरह स्वीकृत की जा चुकी है। तो ऐसे कार्मिक द्वारा नियम 14 के बिंदु संख्या 6 के क्रम में कार्यालय अध्यक्ष को MACP का विकल्प दिए जाने पर उन्हें दिनांक 1 अप्रैल 2023 को MACP योजना के अंतर्गत पे लेवल 14 स्वीकृत किया जाता है। यानी उन कार्मिकों का जो राजस्थान अधीनस्थ लेखा संवर्ग के कार्मिक है, उन कार्मिकों को अभी 1 अप्रैल 2023 से MACP के लेवल 14 स्वीकृत किया जाता है और ये सिर्फ और सिर्फ उसी को दिया जाएगा जिन्होंने अपने कार्यालय अध्यक्ष को MACP का विकल्प दिया है। राजस्थान सिविल सेवा पुनरीक्षित वेतन नियम 2017 के 14 बिंदु संख्या 2-3 के अनुसार 1 अप्रैल 2023 को उन कार्मिकों का वेतन पुनर्निर्धारण पे लेवल 14 में संबंधित कार्यालय अध्यक्ष द्वारा किया जाएगा और ये आदेश MACP का विकल्प देने वाले कार्मिकों पर ही लागू होगा। तो दोस्तों ये था MACP के संबंध में महत्वपूर्ण आदेश। MACP के तहत 27 वर्षीय अगर सेवा कंप्लीट कर ली है किसी ने तो उनको एल तेरह की जगह अब एल चौदह स्वीकृत किया जाएगा। विभिन्न कार्यालय अध्यक्ष द्वारा इनके संबंध में ऑर्डर भी जारी किया जाएगा का और उनके जो संबंधित विभाग है, विभाग द्वारा भी ऑर्डर इसके संबंध में जारी किया जाएगा, तब उनको कार्मिकों को ये वेतन निर्धारण पुनः होगा। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।